तो जी ये है गाड़ी Tata Punch pure model with I C N G, जिसमें ट्विन सिलेंडर आते हैं सी एन जी के। अब इसमें आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि जो आप इसमें देख पा रहे हैं ये ac के यूनिट को, इसको वैसे देखने जाते तो पूरा यूनिट ऐसे दिख रहा है क्योंकि ऑटोमेटिक पूरा है क्लाइमेट कंट्रोल के साथ में, पर ये पूरी की पूरी मैनुअल ac है, इसमें ऑटोमेटिक जैसा कुछ है नहीं है खास करके। बस फ़र्क यहाँ पे इतना है कि जो और गाड़ी में आपको यहाँ पे घुमाने वाले नॉब्स दिखते थे, यहाँ पे सारी चीज़ें आपको बटन्स में दे दी गई हैं। तो किस तरह इन बटन्स का यूज़ होता है, कौन सा बटन आपको कब यूज़ करना चाहिए, उसके बारे में आज अपनी डिटेल में वीडियो होगी। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जब भी आपको अगर अपनी गाड़ी में ac को यूज़ करना है तो गाड़ी में ac use करने से पहले आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर लीजिए। बहुत सी बार होता है कि हम अपनी गाड़ी में केवल यहाँ पे इग्निशन दे देते हैं और ऐसे इग्निशन के टाइम पे हम देखते हैं कि यहाँ पे पूरी लाइट्स ऑन होती हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो जैसे ये सिस्टम पूरा आपको चालू दिख रहा है और ऐसे में अगर आप अपनी गाड़ी को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं तो ऐसे टाइम पे होता यह है कि आपकी गाड़ी का जो भी कंप्रेसर उस पर एक्स्ट्रा लोड पड़ता है और इंजन पे भी एक्स्ट्रा लोड पड़ता है। तो ऐसा ना करते हुए जब भी आप अपनी गाड़ी में इग्निशन देते हैं, आपने अपनी गाड़ी का इंजन स्टार्ट नहीं किया है, उस समय पे अगर इस तरह के सारे बटन्स ऑन हैं तो सिंपली यहाँ पे जो ऑफ का बटन दे रखा है इसको एक बार प्रेस कर दीजिए, जिससे कि सारी चीज़ें यहाँ पे बंद हो जाएंगी। अब बड़े ही आराम से आपको अपनी गाड़ी का जो भी इंजन है उसे स्टार्ट कर लेना है। अब यहाँ पे गाड़ी का इंजन स्टार्ट हो चुका है और अपने नॉर्मल आरपीएम उस पर आ चुका है। अब हम बात करते हैं कि इस ac यूनिट में कौन से कौन से बटन्स हैं और किस तरह आपको इसे यूज़ करना है। खास करके Tata Punch वालों के लिए ये वीडियो बड़ी काम की होगी। तो जी सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको ac ऑन करने के लिए यहाँ पे दो तरह के बटन्स मिल जाते हैं। एक तो यहाँ पे जो आपको ac करके लिख रखा है, यहाँ पे आप इसको एक बार ही टैप करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। कई बार अगर एक बार में ऑन नहीं होता है तो आपको इसमें यहाँ पे फ़ैन बन जाएगा, उसके बाद में आप इसको दोबारा से टैप करेंगे इस तरह की कंडीशन में, और यहाँ पे आप टैप करते हैं तो ac आपकी गाड़ी में ऑन हो चुकी है। अब इसके बाद में यहाँ पे आप जो ये मेनली देख पा रहे हैं, यहाँ पे फ़ैन आपको छपा हुआ है, इसमें आपको मिलता है जो भी आपकी गाड़ी में फ़ैन है उसकी एडजस्टमेंट, उसको किस तरह कितनी स्पीड में आपको चलाना है। जैसे कि बहुत सारी गाड़ियों में आपने मारुति की खासकर गाड़ियों में देखा होगा, वहाँ पे आपको नॉब सिस्टम मिलता है, वहाँ पे आपको इंडिकेट किया जाता है कि एक दो तीन चार इस तरह के वहाँ पे डायल्स लगे होते हैं, पर यहाँ पे वो नहीं है, यहाँ पे पूरी तरह से यहाँ पे बटन्स दिए गए हैं। तो जिस तरह आप इसको प्रेस करते जाएंगे और जैसे जैसे यहाँ पे लाइट से बढ़ती जाएंगी उस तरह आपको यहाँ पे फ़ैन की स्पीड ज़्यादा होती महसूस होगी। और बड़ी ही जल्दी अगर आप चार पे कर देते हैं तो आपकी गाड़ी में कुछ इस तरह की आवाज़ आने लगेगी, जो कि आप माइक के ज़रिए से सुन पा रहे होंगे। तो जी जैसे कि आपने देख लिया, इतना यहाँ पे भयंकर वाली हवा अभी आ रही है। मैं अगर माइक को पास में करूँगा तो आपको हवा सुनाई देगी। जब भी इस तरह से फुल ज़्यादा हवा होती है, वैसी आप हवा यूज़ ना करते हुए आप अपनी गाड़ी में इसे एकदम मिनिमम तक ले आइए।
अगर आप अपनी गाड़ी में जो भी फ़ैन की स्पीड है उसको कम रखते हैं तो गाड़ी की फ़ैन की स्पीड कम होने से फ़र्क ये पड़ता है कि आपकी गाड़ी पे बेकार में जो फ़ैन है उस पर लोड नहीं पड़ता है और कूलिंग आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है। अगर आप यूँ सोचते हैं कि आप अपनी गाड़ी में बड़ी ही स्पीड में फ़ैन चलाएंगे तो गाड़ी जल्दी कूल हो जाएगी, तो ये बड़ी ही गलत चीज़ है। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि गाड़ी की कूलिंग डिपेंड करती है जो भी आपकी गाड़ी में आपका कंप्रेसर है, जो ac का कंप्रेसर वो काम कर रहा है, उसके हिसाब से आपकी गाड़ी में ठंडक पैदा होती है। तो यहाँ पे हमने जैसे अपनी गाड़ी की ac को स्टार्ट कर लिया है, अब हम देखते हैं कि यहाँ पे ये जो सारे बटन्स हैं उनका क्या-क्या काम है। सबसे पहले आपको यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एरो बन रखा है सीट के सामने, यानी सीधी सी बात है कि अभी ये जो वेंट्स हैं इनमें से ही आपकी गाड़ी में जो पूरी तरह से हवा आपके मुंह के ऊपर आने वाली है। ठीक है, अगर आप दोबारा से दबाते हैं इस पे तो यहाँ पे आपको दो जगह मिलेगी, यानी आपको यहाँ पे एरो बना जो दिख रहा है वो फेस की तरफ भी है और नीचे पैरों की तरफ भी है। यानी कि अब यहाँ पे जो ac की ब्लोअर की हवा आ रही है वो इन दोनों, ये जो चार यहाँ पे हैं वेंट, यहाँ से तो आ ही रही है, साथ ही साथ नीचे पैरों के पास में भी आपको हवा आती हुई महसूस होगी। फिलहाल तो जूते पहन रखे हैं इसलिए शायद महसूस नहीं होगी, अगर आपने स्लीपर्स डाल रखे हैं तो आपको बड़ी अच्छी तरीके से वहाँ पे हवा आती हुई महसूस होने वाली है। तो जी इसके बाद में अगर कई बार ऐसा होता है कि आपको इन वेंट में से बिल्कुल हवा नहीं चाहिए, आपको यह है कि केवल बस हमारे पैर के पास ही ठंडी हवा है, तो आप इस बटन का यूज़ कर सकते हैं जो कि थर्ड नंबर पे है। अगर आप यहाँ पे दबा देते हैं तो अब जो भी यहाँ पे एयर वेंट्स हैं ये वाले देखिए बिल्कुल डेड हो चुके हैं। ऑलमोस्ट यहाँ पे 0.1% जितनी मामूली ठंडक सी आ रही है, यहाँ पे हवा आनी बिल्कुल बंद हो गई है। सारी हवा जो आ रही थी वो नीचे एकदम पैरों के पास आ रही है, यहाँ से आना बंद हो चुकी है। तो जी दोबारा हम अगर इसको सबसे ज़्यादा अच्छी तरह से यूज़ करना है इसी को, तो ये वाला जो मोड है उस मोड को हम यूज़ कर सकते हैं। तो जब ये मोड पे हमको ज़्यादा हवा आती है तो इन सब का काम क्या है, तो मैं आपको सीधी से बता दूं कि ये दो मोड्स हैं जनरली तब काम में आते हैं कि आपने अपनी गाड़ी को कभी भी ऐसी जगह खड़ी कर रखा है कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा धूप है, और आपको पता ही है कि जब अगर गर्मियों के सीज़न में बाहर का टेम्परेचर 46 डिग्री हो जाता है तो ऐसे टाइम पे गाड़ी के अंदर का जो टेम्परेचर है वो तकरीबन 5 से 10 परसेंट ज़्यादा हो सकता है। तो ऐसे टाइम पे अगर आपको अपनी गाड़ी में जल्दी से कूलिंग करनी है तो इसके लिए आपको ये दो बटन्स हैं वो यूज़ में आते हैं। इन दो बटन का यूज़ जनरली होता है, जैसे मान लीजिए आपने इसको दबा दिया, अब यहाँ पे जो भी आपकी गाड़ी में नीचे की तरफ ठंडी हवा आएगी और ऐसे टाइम पे आपको करना होता है कि इसके जो विंडोज़ होती हैं वो खोल दीजिए। तो जब भी आप इसके विंडोज़ को खोल देते हैं और ठंडी हवा नीचे की तरफ जाती है और गर्म हवा ऊपर की तरफ आती है, तो खुली हुई विंडोज़ में से वो हवा इजीली निकल जाती है और जो आपकी गाड़ी के केबिन में गर्मी बन के पैदा हुई है वो पूरी तरह से बाहर चली जाएगी और ठंडी हवा उसकी जगह ले लेगी। क्योंकि साइंस में अगर आप देखने जाएं तो हमेशा गर्म हवाएं ऊपर रहती हैं और ठंडी हवाएं नीचे रहती हैं, और इसी प्रिंसिपल पे जो हॉट एयर बलून्स होते हैं वो काम करते हैं। तो जी ये तो हो गई ऊपर वाले रो में जो नॉर्मली बात थी वो। अब यहाँ पे आप देख लीजिए कि यहाँ पे आपको एक बटन दिख रहा है जिसमें आपको एरो नीचे की तरफ दिख रहा है और ऊपर यहाँ पे फैन ब्लेड कुछ आपको दिख रहा है।
अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपको दो चीज़ मिलेंगी। ये सर्कुलेशन मोड है वो बंद हो जाएगा। अब आपकी गाड़ी में जो केबिन है उसमें फ्रेश एयर आ रही है, जो आगे एक फ्लैप लग रखा होता है वो ओपन हो जाता है, वो अंदर जो फ्रेश एयर है वो आ रही है, रिसर्कुलेशन यहाँ पे बंद हो गया है। जो यहाँ से हवा है वो पैर के पास आएगी और दूसरी इसकी प्लेसिंग हो जाएगी ये जो आप वेंट देख रहे हैं यहाँ से। अब जनरली इस तरह के वेंट का कब काम में आता है, अब जैसे कि देखिए आपको गाड़ी की विंडशील्ड पे हल्का हल्का पानी दिख रहा होगा, बारिश का मौसम है और विंडशील्ड पे पानी होना बड़ी आम बात है, सीधी सी बात है, सामने से ही पानी आएगा। ऐसे समय पे हम अपनी गाड़ी का वाइपर यूज़ करते हैं, पर कई बार ही ऐसा हो जाता है वाइपर यूज़ करने के बाद में भी हमारी गाड़ी में फॉग जम जाता है। अब उस फॉग को हटाने के लिए करें तो करें क्या, तो ये जो मोड मैंने अभी आपको बताया, जैसे कि यहाँ पे हमने ये बटन दबा रखा है, अब यहाँ से जो हवा आ रही है वो नीचे से आ रही है, साथ ही साथ यहाँ से आ रही है, तो ये जो हवा आ रही है ग्लास पे उसकी वजह से जो भी विंडशील्ड पे फॉग जम रहा है वो बिल्कुल क्लियर हो जाता है, आपको आगे का रास्ता बड़ी अच्छी तरीके से दिखता है। तो इस जगह पे इस ac का ये मोड काम में आता है। बहुत सी जो मैनुअल गाड़ी होती है, मतलब और बहुत सी गाड़ी में आपको देखने को मिलता है, एक नॉब सा देखने को होता है, वो आपको लेफ्ट राइट उसको खिसकाते हैं, जिस वजह से वहाँ पे वो नॉब खुलता है और बंद होता है। तो ये तो इसका काम हो गया। आइए जानते हैं और भी कुछ। अब सपोज कभी ऐसा हो कि आपको पैर पे भी हवा नहीं लेनी है, केवल केवल आपको यहाँ वाले वेंट से आपको हवा चाहिए, तो ऐसे टाइम पे आपको ये वाला मोड यूज़ करना होता है, जिसमें आपको फैन स्पीड मिल जाएगी 1 2 3 4 जो भी आप करना चाह रहे हैं। और ये वाला मोड है जहाँ से आपको ना ही इस वेंट से हवा आ रही है, ना ही आपके पैरों के पास हवा आ रही है, कहीं से नहीं आएगी, केवल की केवल यहाँ से आएगी। और ये मोड आपको ज़्यादातर तब यूज़ में आता है एक्स्ट्रा जब भी बारिश पड़ जाती है। बहुत सी बार होता है कि बड़ी ही ज़ोर से बारिश हो रही है, ऐसे समय पे आपको आगे की बिल्कुल ही विजिबिलिटी नहीं है, तो ऐसे में आपके अपने मुंह पे तो हवा चाहिए नहीं, तो सीधी सी बात है ये वाले जो वेंट्स होते हैं ये बहुत ही अच्छी तरह से काम करते हैं और जो भी विंडशील्ड है उसको एकदम से क्लियर रखते हैं। और जब फॉग जम जाता है तो कुछ इस तरह से धुंधलापन दिखता है और आगे आपकी गाड़ी पूरी तरह से नहीं सही चल पाती है, तो ये चीज़ तब आपके काम में आती है। शायद हमने सब चीज़ों के बारे में बात कर ली। अब भाई बचता है ये वाला डायल। अब देखिए इसका मेन काम तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था ऑन ऑफ करने के लिए हो सकता है, जैसे कि आप अगर इसको एक बारी प्रेस करते हैं तो ऑन होता है, फिर बाद में ये बंद हो जाता है। अब जब यहाँ पे लाइट नहीं दिख रही है तो ऐसे समय पे आपकी गाड़ी में जो ac का कंप्रेसर लग रखा है वो बंद हो चुका है, वो अपना काम बिल्कुल नहीं कर रहा है। यहाँ पे ये सारे मोड्स हैं वो अपनी जगह काम कर रहे हैं। अब अगर आप यहाँ पे ये वाला बटन दबाएंगे तो जो हवा है वो यहाँ से आने लगेगी, पर वो जो हवा आ रही है वो ऐसे समय पे एकदम नॉर्मल हवा आ रही है। यहाँ पे ना ही ये हवा ठंडी होगी ना ही गर्म होगी। ऐसे समय पे जो हवा आ रही है वो एटमॉस्फेयर में जिस तरह की होगी उसी तरह की सीधी आपके मुंह पर डिलीवर हो जाएगी। जब कभी आपकी गाड़ी चल रही है, चलते चलते आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे अब मेरी गाड़ी में ठंडक हो चुकी है, तो ऐसे टाइम पे आप इस बटन को बंद कर सकते हैं और जो भी नॉर्मल हवा है उसका मज़ा ले सकते हैं। दोबारा से अगर आपको महसूस हो रहा है कि नहीं भाई अब गर्मी बढ़ रही है मेरी गाड़ी में, इसे प्रेस कर दीजिए और गाड़ी का कंप्रेसर जो भी है इसी का वो चालू हो जाएगा और दोबारा से इन वेंट्स में से आपको ठंडी हवा का महसूस होने लगेगा। तो ये तो हो गया ऑन ऑफ। इसका एक और काम है, अब जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको ब्लू लाइंस दिख रही हैं, इस तरफ आपको रेड लाइंस दिख रही हैं। इस तरफ अगर आपने पूरा इसको घुमा रखा है, एक दो तीन चार मोड्स तक हैं, तो यहाँ पे आपकी गाड़ी ac पूरी तरह से ठंडी हवा देगी। पर अगर जैसे ही आप इसको हल्का सा राइट की तरफ घुमाने की कोशिश करेंगे तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे ब्लू लाइन्स हैं वो कम होती जा रही हैं। यानी ये चीज़ें इंडिकेट कर रही हैं कि आपकी गाड़ी में जो ठंडी हवा यहाँ से आ रही है उसको टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए बहुत सी जो ऑटोमेटिक जो भी मतलब गाड़ियाँ होती हैं, ऑटोमेटिक ac वाली गाड़ी होती हैं, क्लाइमेट कंट्रोल वाली, उनमें आपको यहाँ पे टेम्परेचर सेट किया जाता है। जैसे आप अपनी घर की ac में टेम्परेचर सेट करते हैं 16 से लेके 30 तक का आपको वहाँ पे टेम्परेचर देखने को मिलता है। ये वाला फीचर कहीं ना कहीं उसकी ही तरह काम करता है। यहाँ पे आपको नंबर में तो नहीं, पर यहाँ पे जो केवल इसका इंडिकेशन है उसके हिसाब से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और अगर आप इसको पूरा इस तरफ कर देंगे तो कूलिंग बंद होकर यहाँ पे आपको एकदम से गर्म एयर आती हुई महसूस होगी। अब ये चीज़ तब यूज़ होती है जब आपकी गाड़ी में ऐसी जगह आप चल रहे होते हैं कि बहुत सी ठंडी जगह है, या फिर जब भी विंटर सीजन में आप चल रहे होते हैं आपको बहुत सी ठंड महसूस होती है, तो यहाँ पे ये यूज़ कर सकते हैं। पर ऐसे में एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आप ये वाला फीचर यूज़ कर रहे हैं, पूरी तरह से गर्म हवा आप लेना चाह रहे हैं, तो आप यहाँ पे दो चीज़ बंद कर दीजिए। एक तो ये वाला बटन बंद कर दीजिए जिससे कि आपकी गाड़ी के कंप्रेसर को ज़्यादा काम करने की ज़रूरत ना पड़े, और हो सके तो आप अपनी गाड़ी को फ्रेश एयर मोड पे रखिए। फ्रेश एयर मोड पे रखने से होता है कि बाहर की हवा भी आपकी गाड़ी में आती रहेगी और आपकी गाड़ी ज़्यादा गर्म भी नहीं होगी, अंदर आपको सफोकेशन फील नहीं होगा। क्योंकि अब बात करूँ मैं इस वाले बटन की, आपको कंप्रेसर क्यों बंद करना है, ये जो गर्म हवा अभी हमारी गाड़ी में आ रही है बड़ी भयानक तरीके से, ये जो गाड़ी में इंजन घूम रहा है, ये जो हमारी गाड़ी में इंजन चल रहा है और इंजन के आसपास जो भी कूलेंट बह रहा है उसकी गर्मी से हमारी गाड़ी के केबिन को गर्म किया जाता है। तो यहाँ पे कंप्रेसर का कोई रोल है ही नहीं। अगर आप कंप्रेसर को बंद भी कर देंगे तब भी आपकी गाड़ी में गर्म हवा ईजिली आती रहेगी। तो जी कैसी लगी आपको ये जानकारी? मैंने इस पूरे ac सिस्टम के बारे में आज की वीडियो बना रखी है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है एक परसेंट भी, तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अपने ही फ्रेंड्स के साथ में, आपके जान पहचान वालों के साथ में ये वीडियो को जरूर शेयर करना जिसके पास में Tata Punch या फिर टाटा की कोई भी गाड़ी है या फिर कोई भी ऐसी गाड़ी जिसमें इस तरह का ac सिस्टम आता है। तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर से कमेंट में बताना और इसी तरह बनी रही मेरे इस वीडियो पे, मेरे इस चैनल पे। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके मिलते हैं अगले वीडियो में।